जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही होंगे और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा भी बनी हुई है, यही हमेशा दिल से कामना करती हूँ। तो आप सभी के प्यार से और माँ के आशीर्वाद से फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हूँ। और आज मैं आपको बताने वाली हूँ, जो लोग जो है माँ दुर्गा की पूजा करते हैं उन लोगों के साथ क्या-क्या जो है बदलाव होते हैं और उन लोगों को किस तरह से माँ की जो है भक्ति करनी चाहिए जिससे जो है माँ दुर्गा की कृपा उनके ऊपर हो और घर में हमेशा सुख शांति समृद्धि हो, अन्न धन की कमी ना हो, घर में जो है खूब भारी बरकत जो बरकत होती है हमारे घर में, दरिद्रता का नाश हो, घर में किसी भी तरह की बीमारियाँ का कभी भी ना आ पाए। तो क्या करना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए और माँ दुर्गा की सेवा करने से हमें क्या-क्या मिलता है, बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी जानकारी मिल पाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। और जो है माँ दुर्गा के अंदर बहुत सारी शक्तियों का वास होता है, हर शक्ति जो है माँ दुर्गा के अंडर में ही आती है, माँ दुर्गा ही जो है आदेश देती हैं, सभी शक्तियाँ माँ की के द्वारा ही चलती हैं। तो माँ दुर्गा की सेवा करने से हमें ब्रह्मांड की शक्ति की प्राप्ति होती है और माँ दुर्गा की कृपा से घर में कभी भी दुख नहीं आता है, घर में अशांति नहीं होती है, घर में जो है किसी भी तरह की लड़ाई झगड़े नहीं होते हैं, घर में जो है दरिद्रता ख़त्म होती है, घर के अंदर से जो भी हमारे घर में जैसे कि प्रेतात्माएं हैं वो दूर होती हैं, घर में पितरों का दोष खत्म होता है, पितृ जो है हमारा साथ देते हैं, पितरों की भी कृपा होती है। तो बहुत सारे फ़ायदे हमें माँ दुर्गा की पूजा करने से होते हैं। अगर आप माँ दुर्गा के नाम पे व्रत करते हो या कोई पाठ करते हो या कोई पूजा करते हो, विधि विधान करते हो, दुर्गा चालीसा का पाठ करते हो, दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हो, तो वो पाठ कभी भी व्यर्थ नहीं जाते हैं। उन पाठों का बहुत सारा लाभ आपको देखने को मिलता ही है। बहुत सारे लोग जो है पाठ करते हैं। इसमें जो है जब भी आप कोई भी पाठ माँ दुर्गा का करते हो तो कोई संकल्प लेके नहीं होता है कि हमने जो है इकतालीस दिन का ही करना है, इक्कीस दिन का ही करना है। आप खुले तौर पर करें, हर रोज़ आपको करना चाहिए और माँ दुर्गा का पाठ जो है कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। इससे जो है आपके घर की और आपका दिमाग, जैसे कि बच्चे हैं पढ़ाई कर रहे हैं और पढ़ाई नौकरी नहीं लग रही है, काम धंधा नहीं है, घर में जो है मतलब बरकत नहीं हो रही है, घर के अंदर पढ़ाई तो खूब करते हैं पर मतलब जो पढ़ाई पढ़ते हैं वो काम नहीं आ रही है, तो उस चीज़ में भी आपको दुर्गा चालीसा का पाठ नित्य करना चाहिए। सुबह शाम अगर आप दुर्गा चालीसा का पाठ करते हो तो आपकी ये सारी समस्याएं ख़त्म होती है। घर के अंदर जो है इन सारी समस्याओं का खात्मा अपने आप ही होने लग जाता है। माँ दुर्गा की कृपा से आपके घर में अन्न की, धन की कभी कोई कमी नहीं होती है। घर के अंदर जो है सुख शांति समृद्धि का वास होता है। घर में जो है किसी भी तरह की अकाल मृत्यु भी नहीं होती है। अगर आपको अकाल मृत्यु का भय रहता है, घर में जो है लगता है कि बीमारियां बहुत ज़्यादा रहती हैं और दुर्घटनाएं आपके साथ बहुत ज़्यादा रहती है, जैसे कि एक्सीडेंटल आपका हो जाता है, एक्सीडेंट आपका बार बार होता है, तो आपको भी दुर्गा चालीसा का नित्य पाठ करना चाहिए। दुर्गा चालीसा का पाठ करने से ये सारी समस्याएं आपकी ख़त्म होती है। माँ दुर्गा स्वयं आपकी रक्षा कवच बना के चलती हैं। आपका रक्षा कवच जब बन जाता है, जैसे कि देवी कवच के बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है, उसको भी आप देख सकते हो। तो आपके दसों दिशाओं से कोई भी वार आपके ऊपर नहीं होता है, कभी भी कोई भी अकाल मृत्यु नहीं आती है। आपके घर के द्वार पे ही जो है माँ दुर्गा खड़ी होती हैं और घर के किस जैसे कि यम की दृष्टि भी नहीं पड़ती है और ये आपकी अकाल मृत्यु अगर होने वाली होगी तो वो भी टल जाएगी। घर में हमेशा सुख शांति समृद्धि होती है। माता रानी के जो भगत होते हैं उनके ऊपर माँ की हमेशा ही दया दृष्टि होती है। वो भगत कहीं भी जाते हैं, कहीं भी किसी भी चीज़ में, जैसे वो जैसे कि कहते हैं कि जैसे मतलब उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट भी बढ़ जाती है। जब कोई इंसान आपको इज्जत नहीं देते हैं, अगर आपका बार बार बेइज्जती होती है, तो आपको दुर्गा चालीसा का पाठ ही करना चाहिए। सबसे बेस्ट और सबसे अच्छा तरीका मैं आपको बता रही हूँ। इससे आपकी एक तो मान सम्मान आपका बढ़ेगा, आपके जो भी आपके विरोध करते हैं, विरोधी हैं, उनकी नज़रों में भी आप अपने आप ही छवि बनने लग जाएगी, आपकी समाज में इज्जत होने लग जाएगी और जो है आपका हर तरह से जो है मतलब मनोबल बढ़ने लग जाएगा। चाहे मान सम्मान की बात हो, चाहे घर में सुख शांति की बात हो, शारीरिक पीड़ाएं ख़त्म होने लग जाएगी। शरीर में अगर बीमारियां भी बहुत ज़्यादा रहती है, रोग दोष रहते हैं, रोग दोष इतने होते हैं कि छोटी छोटी बातों पे आपके जैसे कि जॉइंट पेन रहती है, शरीर में दर्द रहते हैं, हार्ट से जुड़ी हुई दिक्कतें रहती है, ब्लड से जुड़ी हुई दिक्कतें रहती है, तो उसके लिए जो है आपको सारी की सारी ये प्रॉब्लमें अपने आप ही माता रानी की कृपा से ख़त्म होने लग जाती है। तो ये मैंने कुछ आपको जो है बातें बताई है, इनको अगर आप गौर में रखोगे और माँ की पूजा पाठ नित्य करते रहोगे तो ये सारी समस्याएं आपकी अपने आप ही माँ दुर्गा की कृपा से ख़त्म होने लग जाएगी और माता रानी की दया की दृष्टि हमेशा ही आपके घर पे, आपके ऊपर बनी रहेगी। यही हमेशा कामना करती हूँ कि ऐसे ही माता रानी की कृपा आप सभी के ऊपर और मेरे ऊपर भी बनी रहे, ताकि हम भी इस तरह से माता रानी का प्रचार करते रहें और माँ के नित्य नामों का जाप करते रहें, पाठ करते रहें। तो आशा करती हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को ज़रूर Subscribe करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुँच जाए। चलिए जय माता की।